Bigg Boss 16 की सुगबुगाहट जैसे जैसे तेज हो रही है, हर किसी की नजर इस बात पर टिकी है कि इस बार सलमान खान के शो में कौन से कंटेस्टेंट धमाल मचाने वाले हैं। शो का पहला प्रोमो रिलीज हो चुका है और इस बार बिग बॉस और सलमान दोनों कंटेस्टेंट की मुश्किलें पहले से ज्यादा बढ़ाने वाले हैं। शो के कंटेस्टेंट के नाम पर भी खूब चर्चा हो रही है। इस बीच कनिका मान बिग बॉस 16 की पहली कंफर्म कंटेस्टेंट बताई जा रही हैं। टीवी की दुनिया में कनिका मान एक जाना पहचाना चेहरा है। वह हाल ही में रोहित शेट्टी के डेयर डेविल शो खतरों के खिलाड़ी सीजन 12 में नजर आई थी। लेकिन बिग बॉस अलग है, यहाँ ताकत से ज्यादा दिमाग का खेल होता है। डेयरिंग दिखाने से ज्यादा यहाँ इमोशंस को कंट्रोल करने की जरूरत पड़ती है। तो क्या कनिका मान बिग बॉस के चक्रव्यूह को पार कर पाएंगी? आइए जान लेते हैं कि पल में सोलह और पल में मासा बनने वाली कनिका असल में कौन है। कनिका मान पेशे से टीवी एक्ट्रेस और मॉडल हैं। उन्हें जानने वाले प्यार से उन्हें कन्नू बुलाते हैं। कनिका मान को टीवी की आलिया भट्ट भी कहा जाता है। वैसे उन्हें सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी गुड्डन तुमसे ना हो पाएगा से मिली। साल 2018 में टेलीकास्ट हुए इस शो में कनिका मान ने गुड्डन का लीड रोल प्ले किया था। कनिका टीवी के साथ साथ पंजाबी फिल्मों और म्यूजिक वीडियोस में भी नजर आ चुकी हैं। कनिका मान का जन्म 7 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हरियाणा के पानीपत में हुआ। उन्होंने पानीपत से स्कूलिंग की और फिर चंडीगढ़ चली गई। बिग बॉस के घर में इस बार आपको जमकर बहसबाजी देखने को मिल सकती है। ऐसा इसलिए कि कनिका मान ने पंजाब यूनिवर्सिटी से कानून में मास्टर्स की डिग्री ली है। वैसे बिग बॉस के घर में जज भी बिग बॉस हैं और वही वहां के कानून भी। कनिका मान वेजिटेरियन पसंद करती हैं, पढ़ने, घूमने और गाने का शौक रखती हैं। वैसे कनिका मान का बिग बॉस से एक पुराना कनेक्शन भी है। असल में यह बात चर्चाएं आम है कि वह निशांत मलकानी को डेट कर रही हैं। निशांत मलकानी बिग बॉस 14 में नजर आए थे। शुरुआत में तो उन्होंने गेम में जान लगा दी थी, लेकिन फिर आउट ऑफ फोकस हो गए। जाहिर है अपने कथित बॉयफ्रेंड से सीख लेकर कनिका यह गलती शो में नहीं दोहराएंगी। साथ ही शो में एंट्री से पहले उनके पास एक प्लस पॉइंट होगा कि निशांत के अनुभव से वह काफी कुछ सोच समझकर अपना गेम प्लान करेंगी। बिग बॉस के घर का हसीनाओं से पुराना नाता रहा है। कनिका ने 2015 में मिस इंडिया एलीट में हिस्सा लिया था। वहां उन्होंने मिस कॉन्टिनेंटल का टाइटल जीता था। उसी साल यानी 2015 में ही कनिका मान को उनका पहला म्यूजिक वीडियो ऑफर हुआ। वह सॉरी मान के गाने रुआफजा में नजर आई थी। लाइट्स, कैमरा और एक्शन की दुनिया में कनिका की एंट्री 2016 में टीवी सीरियल बड़ो बहू से हुई। इसके बाद वह बैक टू बैक कई पंजाबी म्यूजिक वीडियोस में नजर आई। वह 2017 और 2018 में ब्याह, क्रश, तेरा नाम और पागल जैसे पॉपुलर पंजाबी गानों के म्यूजिक वीडियोस में दिखाई दी। कनिका मान ने पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। 2017 में वह रॉकी मेंटल और 2018 में दाना पानी नाम की पंजाबी फिल्म में नजर आई। कनिका को टीवी पर गुड्डन के किरदार ने सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी दी। गुड्डन तुमसे ना हो पाएगा में वह टीवी की सबसे कम उम्र की सास भी बनी। अब देखना होगा कि कानून की जानकार, डेयरिंग, क्यूट और बिंदास कनिका बिग बॉस 16 में क्या रंग जमाती हैं। वह पॉपुलर हैं, टीवी की दुनिया में वह पहले से दर्शकों की फेवरेट हैं।
निशांत मलकानी के कारण उन्हें बिग बॉस के घर में गेम की समझ भी होगी। सोशल मीडिया पर उनकी पॉपुलैरिटी भी वीकेंड का वार में इविक्शन के दौरान उनके काम आ सकती है। कुल मिलाकर इस पहली कंफर्म कंटेस्टेंट में दम तो जरूर लगता है। वैसे इस स्टोरी पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। साथ ही अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और इस तरह के वीडियोस लगातार पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।